Hello friends, welcome to Ash Academy. तो फ्रेंड्स, अभी neet का रिजल्ट आ चुका है neet 2021 का, और अब आप सब जो है neet 2022 की तैयारी में लग गए होंगे, जिनका आपको पता होगा कि आपका सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। और जो बच्चे Class 12th से पास आउट हैं वो भी जो है अब लग गए होंगे neet 2022 के प्रिपरेशन में। तो जो बच्चे Offline coaching करने का सोचते हैं उनके पास एक कन्फ्यूजन होता है बहुत बड़ा कि मैं ऑफलाइन जो Coaching है, जैसे आपका Aakash हो गया या Allen हो गया, तो इन दिनों में से मैं कौन सा Coaching जो है ज्वाइन करूँ, ठीक है। तो आपका इसी चीज़ पे कन्फ्यूजन मैं दूर करने वाला हूँ कि आपको कौन सा Coaching Join करना चाहिए, आपका किसका ओपिनियन मानना चाहिए, आपको खुद डिसाइड करना है, कैसे डिसाइड करना है, इन सब चीज़ों के बारे में, ठीक है। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। देखिए, Coaching Join करना ऑफलाइन, ये आपको जो डिसीज़न है आपका, ये खुद को लेना है। ऐसा नहीं है कि आपको कोई बताएगा कि आप ये Coaching Join कर लो, आप वो Coaching Join कर लो, आप Allen ज्वाइन कर लो, आप Aakash ज्वाइन कर लो, ऐसा कोई नहीं बता सकता है, ठीक है। ये आपको डिसाइड करना है कुछ कुछ फैक्टर्स को देख के, ठीक है। तो यही मेन इस आपको इसमें मैं कुछ फैक्टर्स बताने वाला हूँ जिसके बेसिस पे आप अपना डिसीजन ले सकते हो कि आपको Allen में एडमिशन लेना है या Aakash में एडमिशन लेना है, ताकि आपका तैयारी सही से हो सके। तो देखिए, इसमें सबसे पहला पॉइंट है number of students in classroom, यानी कि क्लासरूम में कितने स्टूडेंट्स होते हैं इसके, इसके बेसिस पे। तो देखिए क्या होता है कि Allen में क्या होता है कि एक क्लासरूम में मैक्सिमम 200 टू 300 के पास एक क्लासरूम में बच्चे होते हैं, ठीक है। और ये जो है Aakash के ही बात करें इसी सेम चीज़ की, तो Aakash में ज़्यादा से ज़्यादा आपको फिफ्टी, फोर्टी टू फिफ्टी बच्चे रहेंगे, ठीक है। तो जो बच्चों को कन्फ्यूजन होता है, ज़्यादा बच्चे, ज़्यादा बच्चे में अगर उनका कोई डाउट क्लियर करने में कन्फ्यूजन होता है, दिक्कत होता है, तो उनके लिए Aakash जो है वो बेस्ट रहेगा, ठीक है। जो, जो चाहते हैं कि कम बच्चों में पढ़ें और इंटरेक्शन टीचर से ज़्यादा रहे, तो ये आपके लिए बेटर होगा कि आप Aakash ज्वाइन करो, वहाँ कनेक्शन ज़्यादा सही होगा। और वो जो है आप अच्छे से, अगर आपको दिक्कत होता है सारे, बहुत सारे बच्चों में आप, आपके बोलने में आपको कन्फ्यूजन जो आपका डाउट होता है वो पूछने में, तो आपके लिए Aakash जो है वो बेस्ट रहेगा, ठीक है। अब दूसरे पैरामीटर की बात करें तो वो है स्टडी मटेरियल। देखिए, स्टडी मटेरियल जो है वो एक सब्जेक्टिव चीज़ है, इतना कोई इंपॉर्टेंट नहीं रखता है अब के समय में, क्यों, क्योंकि क्या हो रहा है कि अब जो neet के क्वेश्चंस है वो NCERT से आ रहे हैं और ऐसा कुछ डिफिकल्ट क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं कि हाँ आपको बहुत हाई लेवल का पढ़ना पड़े, ऐसे नहीं हो रहा है। तो ये स्टडी मटेरियल जो है कोई सब्जेक्टिव चीज़ है। तो देखिए क्या होता है कि Aakash के मॉड्यूल में क्या है कि थोड़ा सा हायर लेवल रहता है NCERT से, क्या NCERT से हायर लेवल रहता है, उसके क्वेश्चन थोड़ा हायर लेवल रहते हैं, और जो पढ़ने वाला चीज़ जितना भी स्टडी मटेरियल रहता है वो NCERT से काफ़ी ऊपर रहता है, और NCERT के लेवल, NCERT तो आपको पूरा रहेगा उसमें, और NCERT से कहीं अच्छे ज़्यादा लेवल तक दिया रहता है। और वही बात करें Allen की, तो Allen में भी NCERT पूरा दिया रहता है, ठीक है, उसमें भी कुछ ज़्यादा दिया रहता है, लेकिन Aakash वाले में कुछ ज़्यादा ही ज़्यादा दिया रहता है, Allen में थोड़ा कम दिया रहता है। लेकिन ये है कि हाँ आपके दोनों के स्टडी मटेरियल आपको पूरे NCERT कवर हो जाएगा। वहीं Aakash की बात करोगे तो आपका Aakash में जो NCERT है वो लाइन बाय लाइन पूरा दे दिया जाता है और उसमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड कर दिया जाता है। वहीं Allen में देखोगे तो Allen के मॉड्यूल में क्या होता है कि उसमें आपका NCERT लाइन रहेगा और उसका अलग लाइन लाइन वाइज रहता है, मेनली ये डिफरेंस है, ठीक है। तो जिस तरह से अगर आपको किस तरह से पढ़ने में कंफर्टेबल हो वो आप पे डिपेंड करता है कि हाँ मुझे कौन सा चीज़ सही रहेगा कौन सा चीज़ सही नहीं। लेकिन ये देखिए ये इतना कोई बड़ा मैटर नहीं है कि स्टडी मटेरियल कुछ खास डिफरेंस डालेगा, तो ये आप इसको लास्ट प्रायोरिटी ही डालना कि हाँ आपको स्टडी मटेरियल के बेसिस पे आपको एडमिशन लेना पड़े तो इसको लास्ट में डालना, ठीक है। तो ये हो गया दूसरा पैरामीटर। वही तीसरी पैरामीटर की बात करें तो वो है फैकल्टी डिस्ट्रीब्यूशन। देखिए Allen में क्या होता है कि जो फैकल्टी का डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो चैप्टर वाइज होता है, टॉपिक वाइज होता है। मान लीजिए आपको Biology में ही बात कर लें तो Biology में आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन कोई और पढ़ाएगा, फिर आपको वही जेनेटिक्स कोई और पढ़ाएगा, वहीं बात कर ले ह्यूमन फिजियो है जो वो कोई और पढ़ा रहा है, तो वैसे होता है Allen में। बट वही बात करें Aakash की तो क्या होता है उसमें कि अगर आपको कोई फिजिक्स पढ़ा रहा है तो पूरा फिजिक्स वही टीचर पढ़ाएगा, अगर कोई बॉटनी पढ़ा रहा है तो पूरा बॉटनी वही पढ़ाएगा, अगर कोई जूलॉजी पढ़ा रहा है तो पूरा जूलॉजी ही वही पढ़ाएगा। इसमें कोई टॉपिक वाइज डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है टीचर्स का, तो ये आप क्लियर रखना। और वहीं डाउट के बात करें, डाउट के लिए आपके जो फैकल्टी है वो क्या होता है, तो Allen में क्या होता है कि आप तो जो क्लास के टीचर हैं उनसे तो आप डाउट पूछ ही सकते हो, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि वो हमेशा अवेलेबल नहीं होते हैं, तो वहाँ डाउट काउंटर्स होते हैं, तो वहाँ आप डाउट जाके पूछ सकते हो, ठीक है। तो ये हो गया Allen की बात। वही बात करें Aakash की, तो Aakash में जो आपके टीचर्स पढ़ाने वाले उनसे पूछ सकते हो, और वहाँ भी जो होता है डाउट के अलग टीचर्स होते हैं, वहाँ भी आप डाउट के उनसे पूछ सकते हो। तो ये भी जो है लगभग दोनों में सेम ही रहता है, कुछ खास डिफरेंस नहीं रहता है। और ये आप इसके बेसिस पे आप देख सकते हो कि आपको क्या डिसाइड करना है, ठीक है। वहीं आगे अगला बात करते हैं कि लाइब्रेरी के बारे में। आप अगर Coaching ज्वाइन करते हो तो कई बच्चों को देखते हो कि वो अलग से लाइब्रेरी ज्वाइन कर रहे हैं, और लेकिन क्या होता है, देखिए Aakash और Allen में दोनों अलग सिस्टम है लाइब्रेरी का। Aakash में क्या होता है कि लाइब्रेरी होता है वो सारे बच्चे के लिए ओपन होता है, कोई भी बच्चा जो अगर Allen Aakash में पढ़ रहा है वो लाइब्रेरी में जाके पढ़ सकता है, वो वहाँ का सारी फैसिलिटी को जो है अवेल कर सकता है, वहाँ लाइब्रेरी कार्ड मिल जाता है, वहाँ आपसे बुक भी इशू करा सकते हो, वैसा Aakash में रहता है। बट Allen में ऐसा कुछ नहीं होता है। Allen में सिर्फ क्या है, एसआरजी के जो बच्चे होते हैं, जो सिर्फ टॉपर्स होते हैं, उनके लिए लाइब्रेरी अवेलेबल होता है, सारे बच्चों के लिए लाइब्रेरी अवेलेबल नहीं होता है। और उसमें बस स्टडी रूम रहता है, वहाँ जाके आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ऐसा ही रहता है। कोई Aakash जैसा, Aakash में क्या होता है कि सिंपल एक अच्छा सा लाइब्रेरी होता है, वहाँ आप जाके पढ़ सकते हो और बुक जो है इशू करवा सकते हो। तो ये है। तो लाइब्रेरी की बात करें तो आपको Aakash में ज़्यादा बेटर रहेगा। अगर आपको लाइब्रेरी में पढ़ना है, अगर आपको रूम पे पढ़ने में मन नहीं लगता है तो आप Aakash ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं कॉम्पिटिशन की। देखिए कंपटीशन की बात करें तो कंपटीशन किस तरह से आप जो मेजर करोगे। देखिए Aakash में क्या होता है कि अगर हम Aakash में अगर टेस्ट होता है तो जब स्टार्टिंग होता है तो उस समय यूनिट टेस्ट होता है, वैसे ही Allen में भी यूनिट टेस्ट होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि Aakash में सिर्फ और फिर जैसे फोर्टी टू फिफ्टी बच्चे रहे तो इन्हीं के बीच में आपका यूनिट टेस्ट होगा, ठीक है। और वहीं Allen में क्या होगा कि सारे जो आपका एक बार में जो फेज स्टार्ट होता है उन सारे फेज का टेस्ट एक साथ यूनिट टेस्ट होता है। तो उसमें जो क्या स्टार्टिंग से बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं टेस्ट में और इसमें थोड़ा कम होते हैं। लेकिन वहीं आप जाओगे बाद के टेस्ट में, जैसे ऑल इंडिया टेस्ट हो गया, फिर आपका जो पूरे लास्ट में जो ओवरऑल टेस्ट होता है आपका, जैसे आपका ए आई I T S हो जाता है आपका Aakash का, और Allen का जो हो जाता है टेस्ट हो जाता है, वो जो है इस तरह से रहता है कि Aakash में जो सारे बच्चे जितने भी Aakash में पढ़ रहे होते हैं उस उस साल के प्रिपरेशन के लिए वो बच्चे रहते हैं, और इसमें तो उसमें लगभग है जो है बराबर कंपटीशन मिलता है, उसमें कोई ज़्यादा कम नहीं होता है। सिर्फ स्टार्टिंग का जो टेस्ट होता है यूनिट टेस्ट, उसमें डिफरेंस देखने को मिलेगा कि, कि Aakash में जो होते हैं बच्चे कम होते हैं, Allen में यूनिट टेस्ट में बच्चे ज़्यादा होते हैं। तो ये डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। और इसमें अगर बात करो कंपटीशन को, तो यहाँ Allen आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा कंपटीशन के लिए, क्योंकि वहाँ बच्चे ज़्यादा रहते हैं। और वहाँ सिर्फ कोटा में अगर देखिए Allen जाओगे तो आप कोटा ही जाओगे, तो Allen में क्या होता है कि कोटा में ही सारे बच्चे जाते हैं, तो वहाँ बहुत सारे कॉम्पिटिशन बहुत हाई रहता है और Aakash में थोड़ा कम रहता है। और जब ए आई I T S की बात आ जाती है तो फिर वहाँ भी इक्वल हो जाता है। तो ये सारे फैक्टर्स को आप लेके डिसाइड कर सकते हो कि आपको कौन सा Coaching ज्वाइन करना है, क्योंकि देखो ये आपको कोई नहीं बताएगा कि हाँ आपके लिए कौन सा Coaching जो होगा बेटर रहेगा, आप किस Coaching में जाओगे तो आपका तैयारी सही ज़्यादा सही होगा, ये आपको कोई नहीं बता सकता। ये आपको खुद डिसाइड करना रहता है कि आपको क्या चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको कोई बता दिया और उसके अकॉर्डिंग आप चले गए, और आपको जो है आप ज़्यादा बच्चों में कंफर्टेबल नहीं हो डाउट पूछने में, तो आप पूछ नहीं पा रहे हो, फिर उसके बाद आपका ध्यान हट जाएगा पढ़ने से। तो ये सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, दूसरे से आपको डिसीजन नहीं लेना है, आपको खुद से डिसीजन लेना है कि आपका क्या कमजोरी है, आपका क्या वीकनेस है, आपको क्या करना है। इस तरीके से आपको डिसाइड कर लेना है कि आपको किस Coaching में जाना है। और इधर उधर मतलब आप जो करते हो कि हाँ किसी से भी पूछ रहे हैं कि हाँ कौन से Coaching को ज्वाइन करना चाहिए, नहीं ज्वाइन करना चाहिए, ये सब चीज़ें मत करना, ठीक है। तो I hope आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगा और आप आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको कौन सा Coaching ज्वाइन करना चाहिए, Aakash ज्वाइन करना चाहिए, Allen ज्वाइन करना चाहिए। तो ये चीज़, ये दोनों बीच, ये दोनों Coaching के बीच मैंने आपको कन्फ्यूजन I hope आपका दूर कर दिया होगा। और अगर आपको और कन्फ्यूजन रह जाता है इन दोनों Coaching के बारे में तो आप मुझे कमेंट में बताइएगा, मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। तब तक कोई इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि हम लोग ऐसे ही कंटेंट्स आपके लिए लाते रहते हैं। तब तक के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। Thanks for watching.